मूवी के स्टाटिंग में 11-18-173 में मेक्सिको का एक सीन दिखाया जाता है जिसमें एक फैमिल्य को दिखाया वीआ है उन में एक हैस्बंड और एक वाईफ और उनके दो चोटे बच्चे होते हैं वो लोग अपने लाइफ में बहुत खुश होते हैं वहां से भागने की कोशिश कर लेकिन उसकी मदर उसका पीच्छा करते हुए उसे पकड़ कर ले ही जाती है इसके बाद सब 1973 में लोस एंजलिस को दिखाया गया है यहाँ पर एना नाम की एक और दिखाया जाती है जो अपने दो बच्चों क्रिस और समेंथा के साथ रहती है वो अपनी लाइफ को अकेले ही गुजार रही थी क्योंकि एना के हस्बेंट एक पुलिस ऑफिसर थे जिनके डेथ हो जाती है एना बच्चों का खयाल और घर के सारे मामलाद खुद अकेले ही हैंडल करती थी इसके इलावा एना डिपार्टमेंट और सोशल सर्विसीज में जौब भी करती थी इस डिपार्टमेंट का बेसिक वर्क ये डिखना था कि पेरेंट्स अपने बच्चों की सही से तर्वियत और परवरिश कर भी रहे हैं या नहीं एना को अपने ऑफिस से ये पता चलता है एक पैट्रिश्या नाम की और उसकी बच्चों का केस उसकी एक केस पेले ही रखना होथा। और यही वजह है कि इसके इलावा किसी और को दिया जारहा है। मगर फिर ब्र इस पर एग्रीद नहीं हो वो कहती है। मैं Patricia को जानती हूँ और वो मेरे उपर विलीफ भी करती है और उसकी बच्चों को तो मैंने अपने आंखों के सामने ही बड़े होते हुए देखा है वो कहती है कि उसके इनावा कोई भी ये केस अच्छे से हेंडल नहीं कर से फिर एना के बोस उसके बाद पर एक्री हो जाते हैं और वो केस एना को ही दे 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 पैट्रीशिया की बच्चों के स्कूल से कॉल आती है कि वो फिर से स्कूल नहीं आ रहे हैं और यही वज़ा है कि एना को उनके घर जाना था जिस पर उसके बोसों से कहते हैं कि वो अपने साथ एक पूलिस ओफिसर को भी लेकर जाए और एना एक पूलिस ओफिसर के साथ पड़रिशिया के घर पहुची जाती है सबसे पहले पड़रिशिया सबको अंदर आने से मना कर दीती लेकिन फिर Anna उसे बताती है कि वो सिर्फ अकेली ही अंदर आएगी और इस बात पर Patricia उसे अंदर अनुद न देखती है की Patricia बहुत बूरी तरहां डरी हुई है और वो फिर उससे उसकी बच्चों के बारे में पूछती है जिस पर वो कहती है क्योष च्योफ. लेकिन एना को उसके बच्चे नजर नहीं आ रहे होते पिर एना को एक दोर नजर आता है जिसके उपर बहुत ज्यादा आइस की पिचर्स बनाई होते एना उस दोर के पास जाती है जिसे देखकर पेट्रीशिया बुरी तरह भड़क जाती है उसे मारने की कोशिश करती है जब भी फोरन पुलिस वाला वहाँ पर आ जाता है और पेट्रीशिया को पकड़ लेता है और इसी दुरान एना पेट्रीशिया की गले से एक की निकाल लेती है जिसपर पेट्रीशिया उसे कहती है कि उस दोर को मत ओपन करो लेकिन एना दर्वाजा खोल लेती है और उस डोर के अंदर पेट्रिशा के दोनों बच्चे होते हैं वो दोनों बच्चे भी बुरी तरह काफी डरे और सहमे होते हैं और एना को कहते हैं कि दर्वाजा बंद कर दो वरना वो हमें मार दे एना को इस बात की बिल्कुल भी समझ नहीं आती कि वो किसी बात कर रहेurgh इसके बाद एना अपने घर चली जाती है जोली उन्हीं और भालो रुरोना है अपने बच्चियघ ऑच्छों को पानी में डिब होकर Πातूर उन्हीं अपत्रीश को विश्टों को पानी में डिबोकर पहुँचते ही है कि तब भी वहाँ पर Patricia भी आ जाती है और वो एना को कहती है कि तुमने मेरी बच्चों को मार डाए और ये भी कहती है कि सिर्फ एक ही रात बची थी और इसके बाद हमें उसे चुटकारा मिल जाता है जिस पर एना उससे पुछती है कि किस से और Patricia जवाब देती है कि लाल औरोना से इसके बाद पुलिस वाले Patricia को वहाँ से ले जाती है बाहर कार में समेंथा सो जाती है जब कि क्रिस जाग रहा होता है वो चुटके से गाड़ी से उतर कर उन बच्चों की डड़ बाडिस को देखने जाता है इसी दुरान क्रिस को वहाँ पर किसी के रोने की आवाज आती है और ये कोई और नहीं होती बलके लाल औरोना होती है जो कि क्रिस को अपने पास बुला रही होती है और फोरन वहाँ से गाइब भी हो जाती है और एक दम से वो क्रिस के पास आजाती है उसका हाथ पकड़ लेती है जिससे कि उसका हाथ जल जाता है और क्रिस की हाथ पर भी जलने का वैसा ही जकम हो जाता है जैसा पेट्रीशा के बच्चों की हाथ पर था क्रिस काफ़ी डर जाता है और कार में आकर बैठ जाता है लेकिन लालोरोना भी वहाँ पर पहुँच जाती है और क्रिस को डराना शुरू कर देती है लालोरोना कार के अंदर भी आने की काफी कोशिश करती है फिर एना वहाँ पर आ जाती है और उन्हें लेकर घर आ जाती है अगली सुमा एना चर्च जाती है और चर्च के बाहिर एक विच डॉक्टर जिनका नाम रैफल अलवेरा होता है वो खड़े होते हैं वो अपने जदूई वर्ड्स की मदद से लोगों का ट्रीटमेंट कर रही होते हैं जिससे के वो ठीक हो जाते हैं एना फादर से लालोरोना के बारे में पूछती है और फादर उसे लालोरोना के बारे में सब कुछ पता देती है समेंथा जो कि अपने घर में खेल रही होती है और उसे भी वहाँ पर लालोरोना नजर आती है लालोरोना समेंथा का हाथ भी पकड़ की उसे कर्स बना देती है और समेंथा के हाथ पर भी जिलने का जखम बन जाता है एना घर आ जाती है और वो देखती है कि समेंथा बहुत ज़ना डरी हुई है एना उसके हाथों पर जिले हुए जत्मों के बारे में पूछती है तब समे जूट बोल देती है कि मैं कहीं पर गिल गई इन एक डिटक्टिव जिनका आम कूपर होता है वो एना के घर पर आते हैं जो कि एना के हैस्बेंटी फ्रेंड थी कूपर एना को बताते हैं कि पुलिस वालों को पेट्रीशा पर ही शक है कि उसी नहीं अपने बच्चों को मारा ह लेकिन पेट्रीशा और उसके गवाहों का ये कहना है कि मर्डर की दुरान पेट्रीशा फूल टाइम चर्च में ही थी कूपर एना को एक फाइल देते हैं ताकि पेट्रीशा के के केस के बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन ले सके फिर दूसरी तरफ हम देखते हैं अपने आप खुल जाता है और ऐसे फिल होता है किसे कोई मैजिकल पावर अंदर दाखिल हो गई है एना क्रिस को उसके बेट पर सुला देती है और समेंथा को देखती है और उसी वक्त कोई पैट्रीशा के फाल की पेपर्स को उठाकर जमेंद पर प्हांक देता है तब एन उसे कहती है कि वह वहां से चली जाए इतनी ही देर में क्रिस और समेंथा दर्वाजा खोल की वहां पर आ जाते है एना उन दोनों को अपने बैट पर सुला देती है लेकिन खुद वह सारी राद जापती रहती है उसे नीम नहीं आती है एना पैट्रीशा से मिलने जाती है लिकिन पैट्रीश्या एना को ईसकी बच्चों की मौत का जिम्हेदार समझती ही और उसी दोरान एना पैट्रीशा की हातोंपर वही जलने ने निशान दे पैट्रीशा ऊती है और अब एना के बच्चों को भी उसके रोने की आवाज आएगी और वह उन्हें भी अपने लेकिन मौके पर ही एना वहां पर पहुंच जाती है और उसे हॉस्पिटल लेकर जाती है जब डॉक्टर क्रिस के हाथों पर जलने की जखम देखता है तब वो डिपार्टमेंट ओफ सोशल सर्विसिस को कॉल कर देता है रात को एना के घर पे कूपर और उसकी कोलीग डोना आ लेकिन मौके पर अपर पहुंच जाती है और उसे बचा लेती है इसके साथ लालडोवर्णा को भी कर्स कर देती है और बड़ी मुछल से अपने बच्छों को महाँ से लेकर भागने में कमयाब हो जाती है और छोने वहाने चीजों था कुछ सी ने ने का तटोश में कई हफ और फादर एना को रफैल के पाट जाने का मश्वरा देते हैं Brisbane अपने भुक को लेकर एक पास चलिए पहले तो अनकी मदद करने इनकार कर देता है लिखिन किसी 하나 alguém की कात्र हम एक को जोट तो ऑने को जो इस बात की तरफ इशारा थे कि वहाँ पर वाके ही कोई शेतान मुझूद है। रैफल अपने मैजिकल वर्ड से सारे घर को बान देते हैं क्योंकि रात होने वाली थी और लाल औरोना की पावर मजीद बढ़ जाती है। रैफल अइना और उसके बच्चचों को बचाने के लिए अपने बहुत सारी चीज़ों को और बहुत सारी अलफादों को इस्तामाल करते हैं। रैफल क्रिस को उस क्रॉस के बारे बारे में बताता है जो फायर टीजर से बना होता हूं और जब लाल औरोना अपने बच्चों को मार रही थी तब उसे ऐसा करता सिरफ फायर ट्रीज नहीं देखा था और उसी वक्त वो फायर ट्रीज रो भी रही था फायर ट्रीज लाल औरोना के इस गुना का एक अकेला और अकलोता सबूत थी जिसके आगे लाल औरोना की सारी पावर कमजोर पड़ जाती है रैफल बताते हैं कि ये एक बहुत ताकतवर शेतान है और हमें सब को मिल कर इसके खिलाफ लड़ना पड़ेगा फिर वो अपने मैजिकल वर्ड्स की मदद से लाल औरोना की आंसों को पाक साफ करते हैं ताके उसे उसके खिलाफ ही इस्तामाल कर से जब रात हो जाती है तो उने लाल औरोना की आने का मैसेज मिल जाता है और रैफल एना और उसकी दोनों बच्चों को कैंडल्स की एक दाइरे में रखते हैं लाल औरोना को छींक आती है और उसकी शितानी पावर की वज़े से हवा के वेव से सारी कैंडल बूझ जाती है लाल औरोना सबसे पहले एना पर अटैक करती है और उसके बाद वो क्रिस पर अटैक करती है लाल औरोना क्रिस को खैच कर बाहिं ले जाती है और रेफल क्रीस को पकड़ लेते हैं और वो ही आंसू लाल औरोना के फेस पर फैंक देते हैं लाल औरोना के फेस पर वो आंसू गिरते ही उसका फेस जलने लगता है लेकिन वो अभी भी जिन्दा होती है और खतम नहीं हो पाती तब ही रेफल गर के दर्वाजे पर फायर ट्रीस के बीच को लगा देता है इन बीचों को पार करके वो अंदर नहीं आ सकती थी लेकिन वो मज़ीद गुसे में आ जाती है फिर लाल औरोना पिछी से अंदर आने की कोशिश करती है और ये सब पिछले दर्वाजे को बंद करने की कोशिश करती है यहां पर लाल औरोना ने ये सब जाल इसलिए बिचाया था ताकि उन सब का धिहान पिछले दर्वाजे पर लग जाए और उसकी आने में असानी हो जाए ये लाल औरोना समेंटा को उसकी डॉल के दूरू बाहिर निकालने की कोशिश करती है समेंटा को दर्वाजे के बाहिर उसकी डॉल नजर आती है और वो डॉल ओपन करके उसे लेने के लिए बाहिर जाती है समेंटा इस बात का बहुत ख्याल रखती है कि वो बीजों की ते को क्रॉस ना कर सके और तब ही वहाँ पर एना पहुंच जाती है वो समेंता को डॉल लेने से मना करती है और भागते हुए उसके पास आ जाती है लेकिन समेंता की हाथ में उसकी डॉल लग जाती है और जब वो डॉल को अंदर की दरफ खेंच रही होती है तब उन बीजों की लाइन तोड जाती है इसी तुरान लाल औरोना समेंटा को बाहिर खैंच लेती है और दर्वाज़ा खुद बखुद बंद हो जाता है लाल औरोना समेंटा को पानी में डबो कर मारने की कोशिश करती है लेकिन एना वहाँ पर पहुँच जाती है और उसे बचाने के लिए आ जाती है वो भी पानी में कूच जाती है जैसे ही एना समेंटा को बचाने के लिए उसकी तरफ बढ़ती है लाल औरोना उस पर भी अटैक कर दीती और उसे भी जान से मारने की कोशिश करती है तब ही रैफल भी वहाँ पर पहुँच जाते हैं और वो स्विमिंग पूल को अपने जल से शिफाफ कर देते हैं जिससे के लाल औरोना को वो स्विमिंग पूल से निकलना पड़ता है और एना और समेंथा दोनों बच जाते हैं फिर हम देखते हैं कि एना के हाथ में लाल औरोना का लॉकिट आ जाता है और वो लोग समेंथा को लेकर अंदर भी आ जाते हैं समेंथा बार बार घर से जाने की कोशिश करती है जिस पर रैफल एना को बताता है कि समेंथा के ओपर लाल औरोना हावी हो चुकी है और जब भी लाल औरोना समेंथा को बुलाएगी तो ये फौरान उसकी तरफ चल पड़ेगी रैफल एना को ये भी बताते हैं कि जब तक लाल औरोना से पीछा नहीं चूटता हमें इन दोनों बचों की हिफाज़त करने पड़े एना अपने बचों को कबड में इसी तरह बंद कर देती है जैसे पैट्रीशा ने अपने बचों को किया दूसरी तरफ घर के बाहर लाल औरोना अभी भी बच्चों का वेट कर रही होती है एना रैफल को वो लॉकिट दिखाती है जो उसने लाल औरोना के गले से उतारा था रैफल एना को कहते हैं कि तुमी से संभाल कर रखो हम इसे उसके खिलाफ इस्तामाल कर सकते हैं कुछ देर गुजर जाने के बाद एक और उन बीजों की लाइन को क्रॉस करते हुए उनकी बच्चों की पास पहुँच जाती है यह और पेट्रिशा होती है जिसे यह लगता है कि अगर वो समेंथा और क्रीस को लाल औरोना के हवाले कर देगी तो वो उसके बच्चे उसे वा अपने आप लॉक हो जाता है फिर वो घर की सारे दर्वाजों को बंद कर दीती है ताकि बच्चे बाहिर ना जा सके इसी दुरान क्रीस लाल औरोना को वो लाकिट उठाकर समेंथा के साथ उपर की तरफ भागता है क्रीस और समेंथा स्टोर में जाकर चुप जाते हैं और लाल औरोना भी उनका पीचर करते हुए वहां पर फंगो जाती है उन्हीं मालने ही वाली होती है कि क्रीस उसे उसका लॉक दूसरी तरफ लाल औरोना जब क्रिस को टच करती हुए रो रही होती है तो उसके पीछी रखा हुआ मिरर उसका कपड़ा हर जाता है और जब लाल औरोना खुद को शीशे में देखती है तो वो फिर से शतान बन जाती है और वो शीशा भी तोड़ जाता है लाल औरोना रेफ उस क्रोस की वज़े से लालो रोना खतम हो जाती है और सब कुछ नॉर्मल हो जाती है और इसके साथ ही मूवी भी एंड हो जाती है